तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Ganeshayyy world के इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में हम क्लास इलेवेंथ Chemistry में, क्या बेटा, क्लास इलेवेंथ Chemistry में, ये आपकी क्लास इलेवेंथ Chemistry की वीडियोस है, ठीक है। तो क्लास इलेवेंथ Chemistry मतलब ऑर्गेनिक Chemistry में चैप्टर नंबर तेरह में हाइड्रोकार्बन में हम पढ़ेंगे एसीटिलीन। क्या? एसीटिलीन, ठीक है, जो आपका सूत्र होता है C two H two. इस एसीटिलीन बनाने की प्रयोगशाला विधि का अध्ययन करेंगे, ठीक है। प्रयोगशाला में हम एसीटिलीन कैसे बना सकते हैं, कैसे हम प्रयोगशाला में एसीटिलीन गैस बनाते हैं, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो आपको बता देता हूं मेरे भाई, जो एसीटिलीन है इसका सूत्र होता है H two, C two H two, और इस एसीटिलीन को हम एथाइन भी बोलते हैं, ठीक है। तो यदि आपसे कभी आ जाए कि एथाइन बनाने की प्रयोगशाला विधि का बताओ, तो ये एथाइन बनाने की प्रयोगशाला विधि भी है। क्लियर हुआ मेरे भाई, ठीक है। तो एसीटिलीन या एथाइन बनाने की प्रयोगशाला विधि हम कंप्लीट करेंगे, चित्र है ना, संरचना, कार्यविधि, सिद्धांत, सब कुछ, ठीक है। तो उससे पहले जाने तो सिद्धांत जानना हमें सबसे पहले जरूरी है, ठीक है। प्रयोगशाला में यदि हमें एसीटिलीन गैस बनाना है, प्रयोगशाला में यदि हमें एसीटिलीन गैस बनाना है तो वेरी सिंपल है। क्या करना होगा मेरे भाई, आपको क्या करना पड़ेगा, कैल्शियम हाइड्राइड पर, मतलब हम ऐसा भी कहें कि कैल्शियम कार्बाइड पर, कैल्शियम कार्बाइड, ठीक है। तो क्या है कैल्शियम कार्बाइड, ये आपका कैल्शियम कार्बाइड है, कैल्शियम कार्बाइड, ठीक है। ये कैल्शियम कार्बाइड का सूत्र होता है C A C two, calcium carbide. इस कैल्शियम कार्बाइड पर हमें जल की क्रिया करानी होती है, ठीक है। तो यदि हम कैल्शियम कार्बाइड पर, किस पर, कैल्शियम कार्बाइड पर जल की क्रिया करा दें, किसकी क्रिया करा दें, क्रिया कराना है जल की। तो जल की क्रिया जैसे ही कराएंगे मेरे भाई, तो आपका जो सी टू है और ये एच टू है आपस में मिलेगा और यहां से आपको प्राप्त हो जाएगी सी टू एच टू, मतलब एसीटिलीन गैस। अब हमारे पास बचा सी ए और ओ, तो ये आपस में मिलकर बना लेंगे सी ए ओ, मतलब कैल्शियम ऑक्साइड। ये आपका बन चुका है कैल्शियम ऑक्साइड। तो इस टाइप से सिंपली हम बना सकते हैं एसीटिलीन गैस। ये आपका एसीटिलीन गैस है, एसीटिलीन गैस, एसीटिलीन गैस, ये इस टाइप से हम सिंपली बना सकते हैं, ठीक है। हमें क्या करना है, यदि प्रयोगशाला में एसीटिलीन बनाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, कैल्शियम कार्बाइड पर जल की क्रिया करानी होगी। तो दो एच दो सी के साथ सी टू एच टू मतलब एसीटिलीन गैस बना लेंगे। अब बचा आपका सी ए और ये ओ, तो आपस में मिलेंगे और सी ए ओ बाहर कर देंगे, ये हमारा बन जाएगा। इस टाइप से मेरे भाई हम प्रयोगशाला में, अ, एसीटिलीन गैस इजीली बहुत आसानी से बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम। अब हम इसके चित्र पे समझते हैं और चित्र में क्या होता है, कैसा होता है, उसको जानते हैं, समझते हैं सब कुछ।
दोस्तों यदि हमें चित्र की बात करूं कि एसिटिलीन बनाने की प्रयोगशाला विधि का डायग्राम, तो ये दोस्तों आप देख रहे हो एसिटिलीन बनाने की ये प्रयोगशाला विधि है जो इसका डायग्राम है। इसमें ये मेरे भाई जो आपका होता है ये फ्लास्क होता है, ये कॉनिकल फ्लास्क होता है, इसको कॉनिकल फ्लास्क बोलते हैं। एक शंकु के आकार का फ्लास्क है, ठीक है। आप देख पा रहे हो ये शंकु के आकार का फ्लास्क है, इसको हम बोलते हैं कॉनिकल फ्लास्क। तो इसमें कॉनिकल फ्लास्क होता है, ठीक है। यहाँ पर एक बिंदु कीप लगा दी जाती है जिसमें ऊपर से हम जल प्रवाहित करते हैं, ये निकास नली लगी होती है। यहाँ पर ये कॉपर सल्फेट का एक विलयन रखा होता है और ये आपका होता है गैस जार, ठीक है। क्लियर हुआ। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं देखो, तो सबसे पहले मेरे भाई जो कॉनिकल फ्लास्क होता है, ये आपका कॉनिकल फ्लास्क है। इस कॉनिकल फ्लास्क में नीचे हम क्या करते हैं, रेत के टुकड़े बिछा लेते हैं। क्या कर लेते हैं, रेत के टुकड़े बिछा लेते हैं, ठीक है। रेत के टुकड़े बिछाकर इसके सेकंड नंबर पर आपको दिख रहा होगा जो डार्क ब्लैक, ये आप कैल्शियम कार्बाइड है। क्या है, कैल्शियम कार्बाइड। इसमें कैल्शियम कार्बाइड डाल देते हैं, ठीक है। और बस ऊपर से आप ये बिंदु कीप लगी है, इसकी सहायता से हम बूंद बूंद करके इसमें धीरे धीरे डाल डालते हैं, ठीक है। तो ये जल आपको दिख रहा होगा, ठीक है। आपको तीन परतें अलग अलग दिख रही हुई हैं, जिसमें सबसे पहले आपका रेत डली है, दूसरे पे, दूसरे पे नंबर पे आपका कैल्शियम कार्बाइड और तीसरे नंबर पे मेरे भाई आपका क्या है, जल है, ठीक है। तो जैसे ही आप जल डालोगे बूंद बूंद करके, तो ऊपर से कैल्शियम जो कार्बाइड है और कैल्शियम कार्बाइड और जल की आपस में क्रिया होगी। तो कैल्शियम कार्बाइड और जल की आपस में क्रिया होगी तो क्या बन जाएगी आपकी एसिटिलीन गैस बन जाएगी। क्या बन जाएगी मेरे भाई, एसिटिलीन गैस। बट इस एसिटिलीन गैस में कई सारी अशुद्धियां होंगी, कई सारी अशुद्धियां होंगी इस एसिटिलीन गैस में। तो क्या करेंगे, उन अशुद्धियों को हमें दूर करना होगा। तो उन अशुद्धियों को दूर करने के लिए इस जो विलयन है इसको हम कैल्शियम सल्फेट के पात्र में भेजेंगे। तो जैसे ही हम कैल्शियम सल्फेट के पात्र में भेजेंगे तो सारी की सारी अशुद्धियाँ जितनी भी इसमें मिक्स हैं वो दूर हो जाएंगी और आपका जो शुद्ध गैसीय मिश्रण हमें प्राप्त होगा, जो यहाँ से निकास नली से होते हुए इस गैसीय जार में एकत्रित हो जाएगा और यही हमारा शुद्ध गैसीय मिश्रण है जिसको बोलेंगे एसिटिलीन गैस। I hope मेरे भाई कि समझ गए होगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलो ये हमने समीकरण आपको बता ही दिया है, ठीक है। आपको इस टाइप से नहीं लिखना है, जैसे आपको मैंने बताया है उस टाइप से आपको समीकरण देना है, ठीक है। चलो ओके, सिद्धांत का ओके, तो विधि का वर्णन देख लेते हैं। एक कॉनिकल फ्लास्क में कुछ रेत बिछाकर बिल्कुल ऐसे ही करते हैं, ठीक है। उस पर कैल्शियम कार्बाइड के टुकड़े रख देते हैं, बिल्कुल। फ्लास्क में एक बिंदु कीप और निकास नली लगाकर बिल्कुल लगाते हैं। देखो आप देख रहे हो ये आपकी बिंदु कीप है और ये है एक निकास नली, ठीक है, देख रहे हो ना, ये आपकी बिंदु कीप है और ये है निकास नली, ठीक है। चलो है ना, लगाकर उपकरण समायोजित मतलब तैयार कर लेते हैं। बिंदु कीप से फ्लास्क में बूंद बूंद करके जल मिलाते हैं और कैल्शियम कार्बाइड पर जल की क्रिया से एसिटिलीन गैस बनती है, ठीक है। बट इसमें फास्फीन, आर्सिन, अमोनिया, है ना, और एच टू एस मतलब हाइड्रोजन सल्फाइड आदि की कुछ अशुद्धियाँ होती हैं, तो इनको दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, गैस के मिश्रण को अम्लीय कॉपर सल्फेट के विलयन में प्रवाहित करते हैं, ठीक है। ये वाले विलयन में प्रवाहित करेंगे तो अशुद्धियाँ दूर हो जाएंगी और सारी अशुद्धियाँ दूर हो जाएंगी तो हमें शुद्ध गैस प्राप्त होगी और इसको गैस जार में हम एकत्रित कर लेंगे, ठीक है। तो ये आपकी सिंपल सी मेथड है, बहुत छोटी वीडियो में कंप्लीट हो गई, तो आप इसको कंप्लीट कर लिए करिएगा, है ना। ये हमारी एसिटिलीन बनाने की प्रयोगशाला विधि है, ठीक है। तो I hope आप समझ गए हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फिर हम अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।